हेलो दोस्तों, मैं बी एल शर्मा और आप सभी का हमारे नए वीडियो पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों जैसा आप सामने देख सकते हैं यहाँ पे नौ विला बने हुए हैं, जिसके अंदर यहाँ पे चार जो है वो वेस्ट फेसिंग है और जो पांच विला है वो नॉर्थ फेसिंग है। साइज़ की हम बात करते हैं तो अठहत्तर गज से यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है विला की साइज, जो सौ गज तक जाती है, जिसके अंदर थ्री बेडरूम और फोर बेडरूम दोनों ऑप्शन अवेलेबल है। सभी के सभी Jda Approved है, full duplex है। और सबसे पहले हम बात करेंगे लोकेशन की, तो ये सिरसी रोड पर सिरसी मोड़ जो आता है वहाँ पे जो रॉयल ग्रीन बिल्डिंग है उसके अपोजिट साइड की लोकेशन है। मेन रोड से यहाँ तक की जो दूरी है वो छह सौ से सात सौ मीटर की है। Jda Approved है तो नब्बे परसेंट तक लोन आपको इजीली मिल जाएगा। और अगर बात करें फैसिलिटी की तो यहाँ पे इनका इंडिविजुअल बोरिंग है पानी के लिए। और बात करें फैसिलिटी की तो सौ दो सौ मीटर की दूरी पे आपको स्कूल, हॉस्पिटल और मार्केट मिल जाते हैं। दोस्तों आज जो मैं आपको इस वीडियो में विला दिखाने वाला हूँ वो है एक फोर बेडरूम का full duplex J D approved individual house, जो है सौ गज में बना हुआ और वो है नॉर्थ फेसिंग। ये देखिए जैसा हम सामने चल रहे हैं, ये सामने तीस फीट रोड है, उस तरफ भी आपको तीस फीट रोड मिलती है और इस तरफ भी तीस फीट रोड मिलती है। और जो विला होने वाला है आज का वो बहुत ही कमाल का होने वाला है, बहुत ही शानदार फ्रंट एलिवेशन के साथ होने वाला है। दोस्तों बहुत ही सही रेट में आपको मिलने वाला है। तो अगर आप सारी डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो में बने रहिए लास्ट तक। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो ये देखिए दोस्तों, ये इसका फ्रंट एलिवेशन है, बहुत ही शानदार फ्रंट एलिवेशन है। बीस बाई चौवालीस का इसका डायमेंशन है, अट्ठानवे वर्ग के अंदर ये बना हुआ है। और दोस्तों ये बंद रोड का विला नहीं है, ये देखिए यहाँ पे डोर है, इधर से भी आप सीधा एंटर हो सकते हैं और मेन रोड के लिए निकल सकते हैं। जो पानी की मैं बात कर रहा था वो देखिए यहाँ पे सबका कनेक्शन दिया हुआ है सभी विला के लिए, और सामने बोरिंग आपका लगा हुआ है। यहाँ पे जो वॉल है यहाँ पे नेम प्लेट के लिए स्पेस छोड़ा हुआ है, ये इसकी डिजाइन है। और जैसे हम एंटर होते हैं तो यहाँ पे पोर्च एरिया मिलता है जो एक अच्छे स्पेस का है, जहाँ पे एक फोर व्हीलर इजीली पार्क हो जाती है। सामने की तरफ यहाँ पे वाटर टैंक का प्रोविज़न है। इस तरफ एक अच्छा खासा स्पेस छोड़ा हुआ है रूम के सामने। स्टेयर्स यहाँ पे बाहर से हैं तो रेंट आउट का जो ऑप्शन है वो भी यहाँ पे बिल्कुल रेडी है आप सबके लिए, अगर आप रेंट आउट करना चाहते हैं किसी पोर्शन को। और दो स्टेप के बाद में यहाँ पे आप होते हैं एंटर। एंट्री पे एक अच्छी साइज़ का डोर और बड़ी विंडो दी गई है ताकि वेंटिलेशन प्रॉपर घर के अंदर जाता रहे। और ये देखिए डोर की जो क्वालिटी है वो बहुत ही अच्छी है, वुडन के अंदर बनाया गया है, हैंडल के साथ आपको ये दिया जा रहा है। और एंट्री पे आपको एक अच्छे स्पेस का हॉल मिल जाता है। दोस्तों हॉल की साइज़ की हम बात करें तो बारह बाई चौदह का है अप्रॉक्स। ये इसकी साइड वॉल है जहाँ पे बहुत ही सुंदर वॉलपेपर यूज लिए गए हैं। एसी का पॉइंट आपको सभी बेडरूम में, हॉल में दिया गया है, तो बाद में आपको कभी इसके लिए परेशानी नहीं होगी। और यहाँ पे आप देखते हैं तो वुडन का बड़ा एल ई डी पैनल तैयार करके दिया जा रहा है रैक्स के साथ। यहाँ पे वॉश बेसिन है, ये देखिए, ये भी एक अच्छी डिजाइन में तैयार किया गया है। यदि हम नक्शे की बात करते हैं तो देखिए फ्रंट साइड में इधर बेडरूम है, वहाँ पे बेडरूम है, सामने की तरफ किचन है। तो सबसे पहले हम किचन की तरफ चलते हैं। और जो किचन का जो पार्टीशन है वो देखिए बहुत ही अच्छी डिजाइन में तैयार किया गया है गिलास के साथ में। और यहाँ पे हम एंटर होते हैं किचन में। साइज़ की हम बात करें तो साढ़े आठ बाई साढ़े आठ की इसकी अप्रोच साइज है, जिसके अंदर दोस्तों बॉटम और टॉप दोनों में आपको कैबिनेट दिए गए हैं, तो स्पेस की कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। बैक साइड में विंडो है और ये इसकी सीलिंग की डिजाइन है, ये देखिए। अब हम चलते हैं पहले नंबर के बेडरूम की तरफ, जो इसके बराबर में दिया गया है। ये देखिए साढ़े दस बाई साढ़े बारह की इसकी साइज है। सामने की जो वॉल है उस पर वॉलपेपर यूज लिया गया है, ये देखिए। और बहुत ही सुंदर यूनिक डिजाइन की फॉल सीलिंग यहाँ पे दी गई है। फुल लेंथ में वार्डरोब का ऑप्शन दिया गया है वुडन के। और यहाँ पे आप देखते हैं तो अटैच में वॉशरूम है। और वॉशरूम का जो स्पेस है वो देखिए दोस्तों, बहुत ही कमाल का स्पेस है, बहुत ही बड़ा स्पेस है, ये देखिए। और बैक साइड में आप देखते हैं तो डोर दिया गया है, वो भी वुडन का है। और ये बैकयार्ड का एरिया जहाँ से प्रॉपर वेंटिलेशन आपको मिलता रहेगा। और दोस्तों अब बढ़ते हैं आगे, अब देख लेते हैं जो हॉल में कॉमन वॉशरूम है वो, ये भी एक अच्छे स्पेस का है, ये देखिए। और जो सैनिटरी की फिटिंग्स है वो सभी की सभी ब्रांडेड है। ये है फ्रंट साइड का बेडरूम, जो है दूसरे नंबर का बेडरूम। साढ़े दस बाई चौदह इसकी साइज है अप्रोक्स। एक अच्छे स्पेस का ये बेडरूम है। और इस वॉल पे वॉलपेपर है, फॉल सीलिंग की डिजाइन है, ये देखिए। और सामने की तरफ आप देखते हैं तो वॉल की जगह पूरी की पूरी आपको विंडो दी गई है ताकि वेंटिलेशन प्रॉपर मिलता रहे। और यहाँ पे डोर दिया गया है, ये देखिए, ये बाहर का व्यू। तो दोस्तों अब हम आपको लेके चलते हैं फर्स्ट फ्लोर पे और वहाँ पे जो पोर्शन बना हुआ है वो भी देख लेते हैं। रेट की भी हम बात करेंगे, तो वीडियो में बने रहिए, स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा।
तो दोस्तों हम आ गए हैं फर्स्ट फ्लोर पे और यहाँ पे भी देखिए बड़ी विंडो के साथ डोर दिया गया है एंट्री पे। और ये हॉल है जो इस विला का दूसरे नंबर का हॉल है और बारह बाई चौदह इसकी अप्रोच साइज है। एक अच्छे स्पेस का हॉल है और बहुत ही सुंदर फॉल सीलिंग की डिजाइन इसमें दी गई है। साइड वॉल की बात करते हैं तो यहाँ पे ये देखिए बहुत ही सुंदर वॉलपेपर लगाए गए हैं और इसका नक्शा भी सेम है। सामने किचन है, इस तरफ बेडरूम है और इस तरफ बेडरूम है फ्रंट साइड में। तो सबसे पहले फ्रंट साइड के बेडरूम में चलते हैं जो है तीसरे नंबर का बेडरूम। ये देखिए दस बाई तेरह अप्रोक्स इसकी साइज है, दो बाई चार की फ्लोरिंग टाइल है और ये इसका वॉलपेपर है जो साइड वॉल पे लगाया गया है। और ये देखिए इसकी फॉल सीलिंग की डिजाइन। और इधर आप देखते हैं तो वार्डरोब है, फ्रंट साइड में बड़ी विंडो और डोर है और ये इसकी स्पेसियस बालकोनी है। ये देखिए टफन गिलास यहाँ पे यूज लिया जाएगा जो एक दो दिन के अंदर लगा दिया जाएगा। और ये देखिए सामने का व्यू। और इस रूम में अटैच में आपको वॉशरूम भी दिया गया है। स्पेस आप देखिए अच्छा स्पेस है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं आगे और यहाँ पे वॉश बेसिन है और इस तरफ बैक साइड में फोर्थ नंबर का बेडरूम है। साढ़े दस बाई साढ़े बारह इसकी अप्रोच साइज है और इसके अंदर आपको फॉल सीलिंग की डिजाइन दी गई है। ये देखिए ए सी का पॉइंट सभी बेडरूम में हॉल में दिया गया है। यहाँ पे अटैच में वॉशरूम है जो एक अच्छे स्पेस का वॉशरूम है। और यहाँ पे आप देखते हैं तो फुल लेंथ में वार्डरोब दी गई है और बैक साइड में आप देखते हैं तो यहाँ पे डोर और ये बैकयार्ड का एरिया है। दोस्तों अब हम आपको दिखाते हैं इस विला का दूसरे नंबर का मॉड्यूलर किचन जो बहुत ही अच्छी डिजाइन में तैयार किया गया है विथ गिलास के पार्टीशन के साथ। साढ़े आठ बाई साढ़े आठ अप्रोच इसकी साइज है। अपर और लोअर दोनों तरफ कैबिनेट की फैसिलिटी दी गई है। कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ही शानदार दिया गया है और बैक साइड में आपको विंडो दी गई है, ये देखिए, और फॉल सीलिंग की डिजाइन भी इसके अंदर आपको दी गई है, ये देखिए। अब आपको लेके चलते हैं छत पे, आसपास का व्यू दिखाते हैं। उससे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे जो विलाज है उनकी रेट की, तो जो विला आपने अभी देखा है उसकी अगर हम रेट की बात करें तो वो उनसठ लाख रुपए का है।
रेट नेगोशिएबल है। और जो स्टार्टिंग प्राइस है यहाँ पे विलास की वो दोस्तों अड़तालीस लाख की है, जिसके अंदर आपको अठहत्तर गज का थ्री बेडरूम का full duplex Villa मिलने वाला है। तो अगर आपका बजट कम है तो और विला के लिए भी आप हमसे बात कर सकते हैं। छत पे आ गए हैं, सबसे पहले आपको साइड का और बैक साइड का व्यू दिखाते हैं। ये देखिए, ये साइड का व्यू है, ये बैक साइड का व्यू है और ये दूसरी साइड से है। ये देखिए फ्रंट से। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो आपने देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।